वाड़ी पुलिस स्टेशन अंतर्गत नाका नंबर 10 पॉपुलर सोसाइटी निवासी 23 वर्षीय लड़की के खुद आग लगाकर खुदकुशी करने की वारदात सामने आने से क्षेत्र में हड़कंप मचा हुआ है।
प्राप्त जानकारी के अनुसार नाका नंबर 10 पॉपुलर सोसाइटी निवासी प्राजक्ता चंद्रशेखर बांगले उम्र 23 की 30 अप्रैल को मंगनी हुई थी। प्राजक्ता का होने वाला पति निजी कंपनी में काम करता है। प्राजक्ता के घर में माँ पिता के साथ एक 26 वर्षीय भाई भी रहता है। पॉपुलर सोसाइटी में तीन कमरे का मकान है। माँ रोटी बनाने का निजी काम करती है और पिता की मानसिक स्थिति जगह पर ना होने के कारण वो घर पर ही रहते हैं। भाई पारस बांगले उम्र 26 वर्ष भी निजी नौकरी करता है। मंगलवार की सुबह साढ़े सात बजे के दौरान प्राजक्ता का भाई घर पर हॉल में सोया था। उसी बीच अंदर कमरे से केरोसिन की गंध पारस को आई। पारस उठने पर उसकी बहन का जलने का पता चला तो पारस घबराया। उसने आवाज दी और दरवाजा तोड़ने का प्रयास किया। प्राजक्ता ने घर के कमरे के अंदर से दरवाजा बंद किया था। दरवाजा तोड़ने पर प्राजक्ता जली अवस्था में दिखाई दी। परिजनों ने पुलिस को जानकारी दी। वाड़ी पुलिस स्टेशन के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक Pradeep Rayan Nawar, duty incharge Sameer Shaikh, H C Arvind Sahare घटनास्थल पर पहुंचे। पुलिस ने घटना का पंचनामा किया और मृत शरीर सरकारी अस्पताल में शव परीक्षण के लिए भेजा गया। आगे की जांच वाड़ी पुलिस कर रही है। प्राप्त जानकारी के अनुसार प्राजक्ता की 30 अप्रैल को होने वाले पति बालाजी नगर निवासी शैलेश कावड़े के साथ सगाई हुई थी। सगाई के हफ्ते भर पहले ही शैलेश के परिजनों के संपर्क में बांगले परिवार आया था। शैलेश के साथ प्राजक्ता का विवाह 28 नवंबर को तय हुआ था। परिजनों ने पूरी तैयारी जोर शोर से शुरू कर दी थी। लोन के बुकिंग के साथ हर जगह एडवांस भी दे दिया गया था। इस बीच परिजनों ने बताया कि दो दिन पहले शैलेश के परिवार के साथ प्राजक्ता कोराड़ी मंदिर गई। वहां भी प्राजक्ता शांत, किसी से ज्यादा बातचीत नहीं कर रही थी और इन दिनों वो कुछ सहमी से रहने लगी। भाई पारस ने बताया कि प्राजक्ता खुदकुशी नहीं कर सकती, ऐसा उसने क्यों किया है ये प्रश्न है। वजह कुछ नहीं थी। घर में केरोसिन कहाँ से आया ये भी उसे नहीं पता। उसकी तबीयत खराब होने पर कल उसे अस्पताल ले गए और आज भी सुबह उसे अस्पताल ले जाना था, परंतु उसने खुदकुशी करने से मां अकेली हो गई। जिस कमरे में प्राजक्ता ने खुदकुशी कर ली वहां पांच लीटर की केरोसिन की डबकी पड़ी हुई दिखाई दी। केरोसिन कहाँ से आया, प्राजक्ता ने कब लाया, ये घर वालों को भी नहीं पता है। प्राजक्ता ने खुदकुशी क्यों की, क्या कारण था, ये राज अभी भी गुलदस्ता में है। INBCN news के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।